Hello friends, welcome back to the CarDirector channel. आज हम बात करेंगे ऑल न्यू टाटा एसयूवी के बारे में, नेक्सॉन फोर्थ जनरेशन का सेकंड फेसलिफ्ट मॉडल आप ये देख रहे हैं, जो मिलेगा आपको single petrol and single diesel engine option के साथ। अब आपको डीसीटी का भी ऑप्शन मिल जाता है। टोटल 78 वर्जन्स मिलते हैं आपको नई नेक्सॉन में, इंक्लूडिंग EV model. शुरू होता है नौ लाख तीस हज़ार रुपये से लेके बीस लाख पैंतालीस हज़ार रुपये तक ऑन रोड प्राइस New Delhi. ये जो आप सामने मॉडल देख रहे हैं, ये top of the line model Fearless plus S model, जो पड़ेगा आपको ऑन रोड डीजल एएमटी के साथ अठारह लाख पचपन हज़ार रुपये का। इस वाले मॉडल में आपको डीसीटी का भी ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे मिलते हैं आपको एलईडी सिक्वेंशियल टर्न इंडिकेटर्स, जो काम करेंगे डीआरएल्स का भी। सराउंडिंग मिलती है आपको पियानो ब्लैक फिनिश में, जो लग रही है काफ़ी ज़्यादा शानदार। टाटा का लोगो। EV model में आपको यहाँ पे कनेक्टेड एलईडी लाइट्स मिलेंगी, जो इधर अवेलेबल नहीं है। बाई फंक्शनल प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिलेंगे आपको, उसके नीचे है फॉग लैम्प एलईडी में। एयर कर्टेन का फीचर मिलता है आपको, टोइंग हुक, फ्रंट सेंसर, दो फ्रंट पार्किंग सेंसर्स मिलते हैं आपको नई नेक्सॉन में। ऐसी दिखती है इसकी लोअर ग्रिल, ऐसा कुछ डिज़ाइन मिलेगा आपको। नीचे मिलती है आपको सिल्वर स्किड प्लेट। इसका फ्रंट सस्पेंशन मिलेगा आपको independent lower wishbone MacPherson strut with coil spring के साथ। पीछे मिलता है आपको semi independent open profile twist beam with stabiliser bar, coil spring and shock absorber के साथ। दो एरोब्लेड वाइपर्स मिलते हैं आपको। बिग साइज की मिलती है आपको फ्रंट विंडशील्ड, और इस मॉडल में मिल जाता है आपको रेन सेंसिंग फ्रंट वाइपर्स का फीचर। इधर मिलेगा आपको इसका सेंसर। ए पिलर की बात करें तो मिलेगा आपको मैट ब्लैक फिनिश में, पियानो ब्लैक फिनिश में O R V M with L E D turn indicator. यहाँ पे मिलता है आपको कैमरा, 360 डिग्री व्यू कैमरा का फीचर मिलता है आपको नई नेक्सॉन में। इधर मिलते हैं आपको ऑल न्यू डायमंड के अलॉय व्हील्स, जो मिलेंगे आपको एरो इंसर्ट्स के साथ। काफ़ी बढ़िया डिज़ाइन रखा गया है इस बारी। पीछे मिलता है आपको टाटा का लोगो, फ्रंट में डिस्क एंड रेयर में ड्रम ब्रेक्स का फीचर मिलता है आपको हर एक मॉडल में। टायर प्रोफाइल की बात करें तो मिलेगा आपको इधर two five by sixty R sixteen radial tubeless tyre, wheel arch cladding मिल जाती है आपको मैट ब्लैक फिनिश में, एंड डुअल टोन कलर के साथ आपको कुछ ऐसी फिनिशिंग मिलती है साइड क्लैडिंग की। इधर मिलता है आपको यहाँ पे बॉडी कलर्ड और नीचे है black finish. Side under body cladding का भी फीचर अवेलेबल है। Body coloured outside door handle, request sensor का फीचर मिलता है आपको ड्राइवर साइड डोर पे ही। ऐसा मिलता है आपको यहाँ पे पियानो ब्लैक फिनिश, जो पहले नहीं मिलता था। सिल्वर कलर की रूफ रेल्स मिलती हैं आपको, जो फंक्शनल नहीं है। इलेक्ट्रिक सनरूफ का फीचर मिलता है आपको इस मॉडल में। बी पिलर की बात करें तो मिलेगा आपको मैट ब्लैक फिनिश में, एंड सी पिलर पे मिलता है आपको piano black finish and matte black finish. और यहाँ पे मिलता है आपको इसका फ्यूल टैंक। और ऐसा दिखता है इसका complete new profile look rear section से। काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टी लुक मिलती है आपको नई नेक्सॉन फेसलिफ्ट के साथ। इधर मिलता है आपको एक्स फैक्टर टेल लैम्प का फीचर, जो आता है welcome and good bye function के साथ, जो जलने के बाद काफ़ी ज़्यादा शानदार लगते हैं। एंड इसकी वारंटी की बात करें तो थ्री इयर्स या वन लाख किलोमीटर्स की वारंटी मिलती है आपको इधर स्टैंडर्ड, जिसको आप एक्सटेंड भी करा सकते हैं अप टू फाइव ईयर्स। ये गाड़ी मिलती है आपको I R A connected car technology के साथ। इसकी सब्सक्रिप्शन मिलेगी आपको एक साल तक फ्री। वो आती है one year road side assistant के साथ। ड्यूल टोन फिनिश के साथ मिलता है आपको इसका रेयर बम्पर लुक, और ऐसे मिलेंगे आपको इसके X factor LED tail lamps. यहाँ पे आपको पियानो ब्लैक फिनिश भी देखने को मिल जाता है ओवरऑल।
यहाँ पे है नेक्सॉन की बैजिंग सेंटर सेक्शन में, रिवर्स पार्किंग कैमरा, उसके ऊपर है टाटा का लोगो। कुछ ऐसी फिनिशिंग मिलती है आपको पियानो ब्लैक फिनिश की। यहाँ पे है डिज़ाइन एलिमेंट, टाइगर बना हुआ है, रियर डिफॉगर। और यहाँ पे हाई माउंट स्टॉप लैम्प नहीं मिलता आपको इस नई नेक्सॉन में। इधर मिलेगा आपको इसका रियर वाइपर इस साइड, और आपको यहाँ पे रियर स्पॉइलर भी मिल जाता है। और उसके ठीक आगे मिलता है आपको shark fin antenna piano black finish में। और इधर मिलती है आपको प्लेसमेंट रिवर्स पार्किंग लाइट की, उसके नीचे मिलता है आपको रिफ्लेक्टर। दो रेयर पार्किंग सेंसर्स मिलते हैं आपको इधर, लाइट फ्रंट बम्पर, आगे और पीछे आपको दो पार्किंग सेंसर्स मिलेंगे। बिग साइज़ की सिल्वर स्किड प्लेट का फीचर मिलता है आपको रियर बम्पर पे। और राइट हैंड साइड पे मिलता है आपको इसका एग्जॉस्ट पाइप इस side. Front engine and front wheel drive layout मिलता है आपको टाटा नेक्सॉन में। आइए इसका बूट खोल के देखते हैं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बटन मिलता है आपको इधर रिमोट की से, और आगे आपको सेंटर फेशिया पे भी एक बटन मिलता है, उधर से भी आप खोल पाएंगे। इधर मिलता है आपको अब आप ज़्यादा बूट स्पेस 382 का, पहले मिलता था आपको 350 का। बिग साइज़ के रियर पार्सल ट्रे भी मिल जाती है। और इधर मिलेंगे आपको शॉपिंग हुक, मैक्सिमम कैपेसिटी है थ्री के जी की, जो आपको इधर भी मिल जाएंगे। और उसके बीचों बीच मिलेगा आपको 12 वोल्ट का सॉकेट, और उसके नीचे मिलता है आपको बूट लैम्प हेलोजन बल्ब के साथ। Diesel A M T and petrol D C A model के साथ मिलेगा आपको जे बी एल सबवूफर का feature fearless plus S model में। इधर मिलता है आपको पंचर किट का फीचर जो अभी लगी नहीं है। लोडिंग लिप की बात करें तो कुछ इतनी मिलती है आपको, मटेरियल आप देख सकते हैं कुछ ऐसा मिलेगा। यहाँ पे मिलेगा आपको इसका स्पेयर टायर जो मिलता है आपको ब्लैक स्टील व्हील के साथ, सेम टायर रेशियो मिलता है आपको इधर। इधर मिलता है आपको sixty forty flip and fold का फीचर टाटा नेक्सॉन में, इससे आप फोल्ड कर पाएंगे और फ्लिप भी कर पाएंगे और ज़्यादा बूट स्पेस पाने के लिए। ऐसे दिखता है इसका बूट फोल्ड डाउन करने के बाद। इमरजेंसी एग्जिट का भी फीचर मिल जाता है आपको टेल गेट पे, बढ़िया safety feature. Grab handle boot को बंद करने के लिए। और यहाँ मिलता है आपको बूट खोलने के लिए बटन। लाइसेंस की लाइट्स मिलेंगे आपको एलईडी में। आइए इसका रियर पैसेंजर डोर खोल के देखते हैं। ब्लैक कलर की डोर पैडिंग मिलती है आपको ब्लैक लेदर इंसर्ट के साथ, एंड पियानो ब्लैक फिनिश का भी काम देखने को मिल जाएगा। क्रोम फिनिश में मिलता है आपको inside door handle, lock unlock button, tweeter का फीचर। यहाँ पे है जे बी एल का स्पीकर, बैजिंग भी मिल जाती है आपको जे बी एल की। उसके साथ में है दो पॉकेट बिग साइज की वन लीटर बॉटल होल्डर के साथ, piano black finish overall. Door mounted armrest मिलता है आपको हार्ड प्लास्टिक में, rear door child safety lock. यहाँ पे है स्टोरेज स्पेस, पावर विंडो का स्विच मैट ब्लैक फिनिश में। ब्लैक इंटीरियर थीम मिलता है आपको इस मॉडल में। बैनर की कैलिको लेदराइट सीट्स मिलेंगी आपको ब्लैक फिनिश में। स्टिचिंग आप देख सकते हैं। अंडर थाई सपोर्ट भी बढ़िया मिलता है। आइसोफिक्स साइड माउंट्स मिलेगा। दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलते हैं आपको इधर। रियर में आर्मरेस्ट भी मिल जाता है कप होल्डर फीचर के साथ। व्हील बेस में कोई भी बदलाव नहीं मिलता, इतना कुछ हम्प मिलता है आपको मिडल सेक्शन में। दो रेयर एसी वेंट्स मिलते हैं आपको। सिल्वर फिनिश मिलता है आपको नॉब्स पे। नीचे मिलते हैं आपको दो पोर्ट्स, इधर से आप अपने स्मार्टफोन को चार्ज कर सकते हैं। बैक पॉकेट का फीचर अवेलेबल नहीं है दोनों फ्रंट सीट्स के पीछे।
एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलते हैं आपको for the front row, shoulder height adjustable front seat belts, hook का भी ऑप्शन मिल जाता है आपको बी पिलर पे। फोल्डेबल ग्रैब हैंडल मिलते हैं आपको टोटल तीन, कोट हुक का फीचर मिलता है आपको सेकंड रो में, जो मिलेगा आपको दोनों साइड। क्वार्टर ग्लास का फीचर अवेलेबल नहीं है। टोटल सिक्स एयरबैग्स मिलते हैं, जो है स्टैंडर्ड फीचर। ऐसा दिखता है इसका all new front dashboard look second row से। टू स्पोक स्टीयरिंग व्हील मिलता है आपको नई नेक्सॉन में, जो आता है इल्यूमिनेटेड लोगो के साथ। इलेक्ट्रिक सनरूफ। आई गाड़ी के बाहर चलते हैं। ऐसा मिलेगा आपको साइड प्रोफाइल। डायमेंशंस में आपको बदलाव मिलता है। लेंथ मिलेगी आपको दो एम एम ज़्यादा, यानी कि three double nine five. Width आपको सात एम एम कम मिलेगी, यानी कि अठारह सौ चार। हाइट आपको चौदह एम एम ज़्यादा मिलती है, सोलह सौ बीस। एंड व्हील बेस मिलेगा आपको same two four nine eight M M का। हाइट में बदलाव के कारण आपको ग्राउंड क्लियरेंस भी बेहतर मिलता है, दो सौ आठ एम एम का। टर्निंग रेडियस मिलेगा आपको five point one metres and curve weight depend करता है वेरिएंट टू वेरिएंट पे। एंड इसके सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा सेफ्टी फीचर्स मिलेंगे आपको नई नेक्सॉन में, like six airbags, A B S with E B D, electronic stability program, hill hold control, electronic traction control, roll over mitigation, electronic brake prefill, ISOFIX, 360 degree high definition surround view camera, reverse parking camera with dynamic assist, blind view monitor, front and rear parking sensors, tire pressure monitoring system, auto dimming IRVM, auto headlamps, rain sensing front wipers, emergency and breakdown call system, emergency brake assist, IRA connected car features, driver assistance system, driver seat belt with pre-tensioner, load limiter and crash locking tongue, seat belt reminder with buzzer for driver and co-driver, 3-point ELR seat belts for all seats, multi-drive modes, brake disc wiping, voice assisted electric sunroof, rear door child safety lock, center locking with smart entry system, voice alert for various warnings, door ajar, key left, headlight on warning indicator जैसे सेफ्टी फीचर्स मिलते हैं आपको टाटा नेक्सॉन के टॉप मॉडल के साथ। तो सेफ्टी में कोई भी कमी नहीं मिलती आपको नेक्सॉन में। और ऐसे देखते हैं इसके X factor LED tail lamps on होने के बाद ये फीचर आपको स्टैंडर्ड नहीं मिलता, ये मिलेगा आपको अपर मॉडल्स में ही। टाटा एक्स वन प्लेटफॉर्म पे बेस्ड है टाटा नेक्सॉन। इसी प्लेटफॉर्म पे बनती है Tata Tiago and Tata Tigor. And global NCAP में मिली इसको फाइव स्टार की rating for the adult occupancy. Points मिले इसको 16.06 के आउट ऑफ 17 एंड चाइल्ड में मिली इसको थ्री स्टार की रेटिंग, पॉइंट्स मिले इसको 25 के out of 49। Fearless plus S model के साथ मिलते हैं आपको total four colour option. Fearless purple, जिधर आपको इंटीरियर भी पर्पल मिलता है, और इसी इंटीरियर के साथ आपको तीन कलर ऑप्शन मिलेंगे डुअल टोन में, Daytona grey with black roof, flame red with black roof, और जो आप सामने देख रहे हैं ये है pristine white with black roof जैसे कलर ऑप्शंस मिलते हैं आपको। और ऐसे देखते हैं इसके सिक्वेंशियल टर्न इंडिकेटर ऑन होने के बाद जो काम करते हैं एलईडी डीआरएल्स का भी, जो काफ़ी ज़्यादा ब्राइट मिलते हैं as compare to previous facelift model. और ये डिज़ाइन मिलता है आपको काफ़ी ज़्यादा फ्यूचरिस्टिक, आप देख सकते हैं काफ़ी शानदार लगती है इसकी front profile and rear profile भी। ओवरऑल काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रही है अब ये गाड़ी। ऐसी दिखती है इसकी फ्रंट प्रोफाइल लुक डीआरएल्स के साथ, और ये ऑटोमेटिक एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स जो काम करते हैं high beam and low beam के साथ।
आप देख सकते हैं कुछ ऐसी लगेगी फ्रंट प्रोफाइल, ये है इसकी लो बीम प्रोफाइल और ये है इसकी हाई बीम प्रोफाइल। नीचे मिलते हैं आपको कॉर्नरिंग लैम्प फंक्शन के साथ एलईडी फ्रंट फॉग लैंप्स। तो ये कंप्लीट सेटअप मिलता है आपको हेडलाइट्स का। EV model में आपको लाइट्स थोड़ी डिफरेंट मिलेगी as compare to petrol and diesel models. And top model के साथ आपको diesel AMT, diesel manual, petrol DCA and petrol manual का ही फीचर मिलता है। पेट्रोल एएमटी का फीचर नहीं मिलता आपको फीयरलेस प्लस एस मॉडल में। सबसे पहले लॉन्च हुई थी ये 2017 में एज फार जनरेशन। इसका फर्स्ट फेसलिफ्ट मॉडल लॉन्च हुआ था 2020 में और ये सेकंड फेसलिफ्ट जो हाल ही में लॉन्च हुआ है। रंजनगांव पुणे महाराष्ट्र इंडिया में इसकी असेंबली होती है। इधर मिलता है आपको fortified cabin like previous model. यहाँ पे मिलती है आपको दो रिमोट कीज चार बटन्स के साथ। ऑटो फोल्डेबल ओ का फीचर मिलेगा, लॉक करने पे बंद हो जाएंगे, अनलॉक पे खुल जाएंगे। उसके अलावा मिलेगा आपको follow me home and boot खोलने का बटन, पीछे है टाटा का लोगो। रिक्वेस्ट सेंसर का फीचर मिलता है आपको ड्राइवर साइड डोर पे ही। आइए इसका ड्राइवर साइड डोर खोल के देखते हैं। ब्लैक कलर की डोर पैडिंग मिलेगी आपको, black leather insert and piano black insert के साथ। इधर मिलता है आपको रिफ्लेक्टर का फीचर जो आपको रेयर डोर्स पे देखने को नहीं मिलता। लाइकवाइज आपको अम्ब्रेला होल्डर भी फ्रंट टू डोर्स पे मिलता है। बिग साइज की डोर पॉकेट मिलती है आपको वन लीटर बॉटल होल्डर के साथ। जेबीएल का स्पीकर मिलता है आपको टॉप मॉडल में। यहाँ पे ट्विटर का फीचर नहीं है, ये ऐसे ही है design. Piano black finish. Front two doors की डोर माउंटेड आर्मरेस्ट में मिलेगा आपको ब्लैक लेदर इंसर्ट जो रियर डोर्स पे नहीं मिलता। पैडिंग पे भी आपको ब्लैक लेदर इंसर्ट मिलता है like rear doors. Storage space, one touch up या वन टच डाउन का फीचर मिलता है आपको ड्राइवर साइड पावर विंडो पे। और इधर मिलता है आपको रियर पावर विंडोज को लॉक करने के लिए बटन। ये है डीजल एएमटी मॉडल। इधर मिलेगी आपको इंस्ट्रक्शंस, आप पढ़ सकते हैं। क्रोम इनसाइड डोर हैंडल, साथ में है lock unlock button matte black finish में। यहाँ पे है ओ आर के control, electrically adjust and retract कर पाएंगे आप। और ऐसा दिखता है इसका एक्सक्लूसिव इंटीरियर जो मिलता है आपको फियरलेस प्लस मॉडल्स के साथ। और ब्लैक इंटीरियर थीम मिलती है आपको piano black finish and silver insert के साथ। प्रीमियम ब्लैक लेदर सीट्स मिलती हैं आपको, इलेक्ट्रिक सनरूफ मिलेगा, नेटेड रूफ लाइनर का फीचर मिलता है। ये है इसका कैबिन लुक। आगे और पीछे आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट का फीचर मिलता है, आराम से यहाँ पे पांच लोग बैठ सकते हैं। और ऐसी क्वालिटी मिलती है आपको सीट्स की। वाइट स्टिचिंग का काम देखने को मिलेगा। फ्रंट टू सीट्स मिलती है आपको वेंटिलेटेड। बटन की बात करें तो मिलेगा आपको इधर इस साइड, इधर मिलते हैं आपको थ्री स्पीड, इधर से आप एडजस्ट कर सकते हैं। एंड फियरलेस प्लस मॉडल के साथ आपको दोनों फ्रंट सीट्स पे हाइट एडजस्टर का फीचर मिलता है जो अदर मॉडल्स में अवेलेबल नहीं है। ये लीवर मिलता है आपको रिक्लाइन के लिए और यहाँ से कर सकते हैं आप स्लाइड ड्राइवर सीट को। ड्राइवर साइड मिलती है आपको टायर प्रेशर इन्फॉर्मेशन, आप पढ़ सकते हैं। ऐसी मिलती है आपको इसकी पैडल पोजिशनिंग। ये है diesel AMT model, dead pedal का फीचर अवेलेबल नहीं है। और यहाँ से खोल सकते हैं आप इंजन बोनेट को, यहाँ से खोल सकते हैं आप फ्यूल लिड को। एंड ड्राइवर साइड पे मिलेगी आपको स्टोरेज स्पेस और कुछ ऐसा डिज़ाइन मिलता है आपको एसी विंच के सराउंडिंग में। एसी विंच के नॉब मिलेगा आपको सिल्वर फिनिश में और यहाँ पे भी सिल्वर इंसर्ट है। यहाँ पे हार्ड प्लास्टिक। आइए गाड़ी के अंदर चलते हैं। ऐसा दिखता है इसका कैबिन लुक टॉप मॉडल का। यहाँ पे मिलता है आपको two spoke steering wheel illuminated logo के साथ। लेदर रैप स्टीयरिंग व्हील मिलेगा आपको। स्टीयरिंग एडजस्टमेंट की बात करें तो टिल्ट वे में आप कर पाएंगे, टेलीस्कोपिक अवेलेबल नहीं है। ये इसका हॉर्न। यहाँ मिलता है आपको purple insert piano black finish के साथ।
और यहाँ पे है M I D and cruise control के बटन्स। लेफ्ट हैंड साइड पे मिलते हैं आपको audio and calling controls with voice command button. Paddle shifters का फीचर मिलता है आपको ऑटोमेटिक वेरिएंट्स के साथ। यहाँ पे वाइपर एंड वॉशर कंट्रोल्स और यहाँ पे है light indicators and high beam के controls. Right hand side lever पे ऑटोमेटिक हेडलैम्प का फीचर मिलता है आपको along with rain sensing front wipers. 10.25 inch का टच स्क्रीन सिस्टम मिलता है आपको नई नेक्सॉन के साथ। यहाँ मिलता है आपको सिल्वर इंसर्ट नॉब्स पे और यहाँ पे मिलता है आपको कुछ ऐसा डिज़ाइन हार्ड प्लास्टिक के साथ। ऊपर है सिल्वर इंसर्ट जो आपको ओवरऑल डैशबोर्ड पे देखने को मिल जाता है। इधर है लेदर फिनिश स्टिचिंग के साथ। इस मॉडल के साथ मिलते हैं आपको आठ स्पीकर्स JBL के एंड JBL सब वूफर। यहाँ पे है ट्वीटर ए पिलर पे। टोटल सिक्स एयरबैग्स मिलते हैं आपको नेक्सॉन में जो है स्टैंडर्ड फीचर। और यहाँ पे है राइट हैंड साइड का ट्वीटर। ऐसा दिखता है इसका डैशबोर्ड लुक ड्राइवर सीट से। यहाँ पे मिलता है आपको टिकट होल्डर का फीचर ड्राइवर साइड सनवाइजर पे। ब्लैक सनवाइजर मिलते हैं आपको। ऑटो डिमिंग IRVM, एक ही रीडिंग लाइट मिलती है आपको फ्रंट सेक्शन में जो मिलेगी आपको एलईडी में। Emergency and breakdown call कर सकते हैं आप इधर से। और इसके साथ में मिलेंगे आपको सनरूफ के कंट्रोल, ये डमी बटन, ब्लूटूथ माइक, ये नोटिफाई करता है पैसेंजर एयरबैग ऑन या ऑफ है। ऐसी कुछ पैडिंग मिलती है आपको इधर ब्लैक फिनिश में। ये इसका इलेक्ट्रिक सनरूफ। और इधर मिलता है आपको वैनिटी मिरर का फीचर पैसेंजर साइड सनवाइजर पे। लाइट का फीचर अवेलेबल नहीं है। एंड पहले वाले मॉडल की तरह ही आपको ग्लव बॉक्स का साइज उतना ही मिलेगा। ह्यूज साइज का ग्लव बॉक्स मिलता है आपको। ये है cool glove box. Illumination light का भी फीचर मिल जाता है आपको इधर हेलोजन बल्ब में। दो कप होल्डर मिलते हैं आपको इधर। और यहाँ पे भी टाइगर बना हुआ है like rear windshield. Touch panel मिलता है आपको। ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिलेगा आपको इधर। यहाँ पे मिलता है आपको हज़ार लाइट का बटन, साथ में है बूट खोलने के लिए बटन और ये सेंटर लॉकिंग का बटन। एंड उसके साथ में मिलता है आपको 360 डिग्री कैमरा का बटन। सारे टच बटन्स मिलते हैं आपको नई नेक्सॉन में। यहाँ पे मिलता है आपको 12 वोल्ट का सॉकेट, एक आपको बूट में भी देखने को मिल जाता है। साथ में है दो पोर्ट्स, टाइप सी के एंड टाइप ए के, लाइक रियर सेक्शन। ये है इसका compact gear box. E shifter का फीचर मिलता है आपको diesel AMT and petrol DCA models के साथ। पियानो ब्लैक फिनिश मिलता है आपको ओवरऑल। मल्टी ड्राइव मोड्स मिलते हैं आपको इधर, सिटी मोड, स्पोर्ट मोड और ये इको मोड। नॉब मिलता है आपको क्रोम फिनिश के साथ। वायरलेस चार्जर का फीचर मिलता है आपको नई नेक्सॉन में। ये फीचर मिलता है आपको फियरलेस मॉडल से जो पहले अवेलेबल नहीं था। ऐसी कुछ क्वालिटी मिलती है आपको इधर। यहाँ पे मिलता है आपको black finish, chrome tip. Rear section की तरह आपको फ्रंट सेक्शन में भी आर्मरेस्ट का फीचर मिल जाता है सॉफ्ट टच मटेरियल के साथ। ये स्लाइडेबल नहीं है, अंदर कुछ इतना स्पेस मिल जाएगा। एरो इंसर्ट का डिज़ाइन देखने को मिलता है इधर। आइए गाड़ी को ऑन कर लेते हैं। लेफ्ट हैंड साइड पे मिलता है आपको इसका इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन। इधर से आप गाड़ी को ऑन कर सकते हैं। टू स्पोक स्टीयरिंग व्हील मिलता है आपको इल्यूमिनेटेड लोगों के साथ। ऐसा दिखता है इसका स्टीयरिंग व्हील। आप देख सकते हैं गाड़ी को ऑन करने के बाद काफ़ी ज़्यादा शानदार लुक मिलती है आपको नई नेक्सॉन में। पूरा कैबिन में ही बदलाव मिलता है आपको। व्हाइट कलर की इल्यूमिनेशन लाइट मिलती है आपको बटन्स पे। सेगमेंट के हिसाब से आपको काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम इंटीरियर मिलता है Tata Nexon facelift मॉडल के साथ। इसके steering mounted controls, calling controls, audio controls, voice command का बटन।
राइट हैंड साइड पे मिलते हैं आपको M I D controls and cruise control, आप देख सकते हैं। 10.25 इंच का डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है जो आता है नेविगेशन डिस्प्ले के साथ। आप इधर भी नेविगेशन में आप चला सकते हैं। कई सारी इन्फॉर्मेशन देखने को मिलती है इधर। स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल से आप एक्सेस कर पाएंगे एम आई डी को। सेटिंग्स में आपको कई सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। डायल व्यू भी आप चेंज कर सकते हैं, digital view, first dial view and second dial view, आप कोई भी व्यू सिलेक्ट कर सकते हैं। और कई सारे ऑप्शंस मिलते हैं आपको इधर। आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन के ऊपर। फेवरेट मेनू भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं, इंजीनियरिंग मेनू, ये सब ऑप्शंस मिलते हैं। ये trip information, distance to empty, trip A, trip B, कई सारी इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाती है। इंस्टेंट फ्यूल इकोनॉमी, ये ड्राइवर असिस्ट सिस्टम जो मिलता है आपको इधर इस नई नेक्सॉन के साथ। टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम का भी फीचर मिलता है आपको इधर। पावर एंड टॉर्क के लेवल्स, जी फोर्स मॉनिटर, आप नेविगेशन मैप भी चला सकते हैं इस इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पे जो मिलता है आपको बिग साइज 10.25 इंच में। यहाँ पे है टेम्परेचर गॉज, यहाँ पे है fuel gauge, total number of kilometres, कई सारी इन्फॉर्मेशन, आउटसाइड टेम्परेचर डिस्प्ले, साथ में मिलता है आपको डिजिटल टाइम और राइट हैंड साइड पे मिलता है आपको डिजिटल स्पीड का फीचर। तीन मोड्स मिलेंगे, ये है सिटी मोड, इको मोड और ये है स्पोर्ट मोड। तीन मोड्स मिलते हैं आपको टाटा नेक्सॉन में। और इधर मिलता है आपको 10.25 इंच का high definition touch screen infotainment system. इस वाले मॉडल के साथ मिलता है आपको स्लिम बेजल का फीचर जो आपको अदर मॉडल्स में नहीं मिलेगा। कई सारे फीचर्स मिलते हैं आपको इधर। एयर प्योरीफायर का भी फीचर मिलेगा, इधर से आप एयर क्वालिटी इंडेक्स चेक कर सकते हैं और यहाँ से आप क्लाइमेट कंट्रोल को भी ऑपरेट कर पाएंगे। और इस मॉडल के साथ मिलता है आपको J B L subwoofer system जो आता है आठ स्पीकर एंड सिंगल सबवूफर के साथ जे बी एल के। इधर से आप कई सारे मोड्स को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। ये फीचर मिलता है आपको diesel A M T and petrol D C A model के साथ ही। और ये सिस्टम सपोर्ट करेगा wireless Android Auto, wireless Apple CarPlay, I R I connected car technology, Amazon Alexa, U S B, Bluetooth and radio को। यहाँ मिलता है आपको high definition surround view camera का फीचर। ऐसी कुछ क्वालिटी मिलती है आपको जो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। Two D view and three D view आप देख सकते हैं। आप कोई भी एंगल सेलेक्ट कर सकते हैं अकॉर्डिंगली। कई सारे मोड्स मिल जाते हैं आपको इधर, आप देख सकते हैं different angles. Blind view monitor का फीचर मिलता है आपको इधर। बर्ड आई व्यू भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। सेटिंग्स में आपको कई सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, उधर से आप डिफॉल्ट मोड की सेटिंग कर पाएंगे फ्रंट व्यू के लिए एंड रियर व्यू के लिए। कई सारे फीचर्स को आप अनेबल या डिसेबल कर सकते हैं। टॉप व्यू भी आप इधर से अनेबल या डिसेबल कर पाएंगे। और बीप भी सुनाई देती है जब ये 360 डिग्री कैमरा एक्टिवेट होता है। इसका अलग से डेडिकेटेड बटन भी मिलता है आपको। ये क्वालिटी इंडेक्स भी दिखाता है। ये इतने सारे ऑप्शंस मिलते हैं आपको इधर। सेटिंग्स में आप कई सारी सेटिंग्स कर पाएंगे, ड्राइवर असिस्टेंस की भी, H M I doodle, vehicle system और कई सारे ऑप्शंस मिलते हैं आपको। ये सिस्टम मिलता है आपको हरमन की तरफ से। यहाँ पे मिलता है आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल, ये इसकी ब्लोअर स्पीड, टोटल छः ए सी वेंट्स मिलते हैं। सारी इन्फॉर्मेशन आपको टच स्क्रीन पे भी देखने को मिल जाएगी। पीछे मिलेंगे आपको दो रेयर ए सी वेंट, आगे मिलेंगे आपको चार ए सी वेंट्स। मैक्स ए सी का भी बटन अलग से मिलता है।
और यहाँ पे मिलता है आपको एक्सप्रेस कूल का फीचर। जब आप उसको प्रेस करेंगे तो विंडोज़ रोल डाउन हो जाती है इस तरीके से।
Express cooling turned on. Windows may roll down.
ये एज पर टेम्परेचर वर्क करता है, विंडोज़ रोल डाउन हमेशा नहीं होएगी। ये आपको वॉइस अलर्ट भी देता है।
Express cooling turned off. Please roll up windows.
और इधर ही मिलेगा आपको 360 डिग्री व्यू कैमरा का बटन। इस साइड से आप इधर से एक्टिवेट कर सकते हैं इस तरीके से विदाउट एंगेजिंग रिवर्स गियर, और इधर से ऑफ कर पाएंगे। यहाँ पे मिलता है आपको फ्रंट फॉग लैम्प का फीचर, इधर से आप एक्टिवेट एंड डीएक्टिवेट कर सकते हैं easily. And driver side power window मिलता है आपको वन टच अप या वन टच डाउन फीचर के साथ। एंड ओ आर के कंट्रोल मिलते हैं आपको इधर। इधर से आप easily electrically adjust and retract कर पाएंगे और इस तरीके से आप रिट्रैक्ट कर सकते हैं ओ आर वी एम्स को। की सिंक्रोनाइजेशन का भी फीचर मिलता है आपको इधर। और इस मॉडल के साथ मिलता है आपको वॉइस असिस्टेड इलेक्ट्रिक सनरूफ का फीचर। इधर मिलेगा आपको एक बटन, इधर से भी आप खोल सकते हैं। इतना कुछ साइज मिलता है आपको खोलने के बाद। विंड डिफ्लेक्टर, और आप इस ग्लास को टिल्ट भी कर सकते हैं for the ventilation purpose. Voice command से भी आप इसको बंद कर पाएंगे और इधर बटन से भी आप इसको बंद कर सकते हैं इस तरीके से। एंड सन ब्लाइंड्स को आप मैनुअली ऐसे बंद कर सकते हैं या खोल सकते हैं। तो ये सब फीचर्स मिलते हैं आपको टाटा नेक्सॉन के टॉप मॉडल के साथ। ऐसा दिखता है इसका कैबिन लुक। काफ़ी प्रीमियम इंटीरियर मिलता है आपको टाटा नेक्सॉन में। आइए गाड़ी को बंद कर देते हैं। इधर मिलता है आपको इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन और ऐसी दिखती है इसकी डोर अजार वार्निंग इस डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पे। आइए इसका फ्यूल लिड खोल के देखते हैं। 44 लीटर्स की मिलती है आपको यहाँ पे फ्यूल टैंक कैपेसिटी, चाहे आप पेट्रोल में ले या डीजल में। ये है B S six stage two compliant. यहाँ पे मिलता है आपको डैम्पनिंग का feature for the better insulation, जो आपको इधर भी देखने को मिल जाएगी। अंडर इंजन कवर का भी फीचर मिल जाता है आपको इधर। सामने देखने को मिल रहा है 1.5 लीटर का turbo charge Revotron B S six stage two compliant diesel engine, four cylinder engine जो प्रोड्यूस करेगा 113.3 बी एच पी की पावर 260 एन एम टॉर्क के साथ। कंपनी माइलेज क्लेम करते हैं 23.23 की for the manual and 24.08 for the A M T. आता है सिक्स स्पीड मैनुअल या six speed A M T gear box के साथ। दूसरा मिलता है आपको 1.2 लीटर का टर्बो चार्ज रेवोट्रॉन पेट्रोल इंजन, ये है थ्री सिलेंडर जो प्रोड्यूस करेगा 118.3 बी एच पी की पावर 170 एन एम टॉर्क के साथ। और ये मिलता है आपको five speed manual for the base model, six speed manual, six speed A M T and seven speed D C A gear box के साथ। तो कैसी लगी आपको टाटा नेक्सॉन फेसलिफ्ट कमेंट्स में बताइए। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching.